इतने लंबे टाइम के बाद अभी सिलेक्शन हुआ, तो सिलेक्शन के बाद अभी कैसा महसूस हो रहा है? थोड़ा सा इनकी तैयारी की रणनीति पर बात करेंगे, किस तरह से तैयारी की है, क्या बुक्स पढ़ी है, इससे आपको बहुत कुछ हेल्प मिलने वाली। तो फैमिली मेंबर्स, उनका रिएक्शन कैसा था? ग्रामीण परिवार से आते हैं, है ना, तो थोड़ा सा अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में बताइए।
जी सर।
साइंस मैथ से होते हुए, पीसीएम से होते हुए इस तरफ कैसे आरएएस, और ये आपको ये प्रेरणा कैसे मिली? आपकी तैयारी की रणनीति क्या रही, किस तरह से आपने जीके तैयार किया, किस तरह से आपने हिंदी की तैयारी की, कुछ इसके बारे में बताओ। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है quality education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। SI का रिजल्ट आया अभी हाल ही में और आपने INTERVIEW भी देखा होगा। रिछपाल गोदारा जी तेईसवीं RANK के साथ, ऑल राजस्थान तेईसवीं RANK के साथ सेलेक्ट हुए और आज हमारे साथ यहाँ पर अभी मैं इनका जस्ट INTERVIEW लेने वाला हूँ। आपके ऐसे बहुत सारे सवाल, बहुत कैंडिडेट्स के कुछ कुछ सवाल रहते हैं, मैं उन सभी सवालों को भी लेने वाला हूँ और थोड़ा सा इनकी तैयारी की रणनीति पर बात करेंगे, किस तरह से तैयारी की है, क्या बुक्स पढ़ी है, इससे आपको बहुत कुछ हेल्प मिलने वाली। तो रिछपाल शुरू करें।
जी सर. Thank you sir.
तो सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है quality education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर।
Thank you so much.
Uh, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा, इतने लंबे टाइम के बाद, एक लंबा टाइम का इंतजार रहा, SI का एग्जाम, पहले एग्जाम, फिजिकल, INTERVIEW, फिर फाइनल रिजल्ट, इतने लंबे टाइम के बाद अभी सिलेक्शन हुआ, तो सिलेक्शन के बाद अभी कैसा महसूस हो रहा है?
सर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। ऐसा ही भर्ती होती है वो अपने आप में थोड़ी लंबी प्रोसेस होती है, तो सर टाइम लगता है, पर सर घर वालों थी और जो दोस्त होती चेहरे पे जो खुशी है उससे सर अलग ही खुशी महसूस हो रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल, मैं मैं यही जानना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो ही सिलेक्शन के बाद घर वालों का रिएक्शन कैसा था?
सर सबसे पहले मैंने रिज़ल्ट देखते ही मम्मी और पापा को ही फ़ोन दिया था।
हम्म आप बाहर रह रहे थे?
हाँ मैं सर अजमेर था उस टाइम।
अच्छा ठीक है।
सर फिर मैंने स्टेटस बाद में लगाया व्हाट्सएप पे भी, तो सर फ़ोन आ रही थी कि आपका हुआ या नहीं हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
फिर सर मैंने बाद में स्टेटस लगाया था।
ओके, घर वालों का रिएक्शन कैसा था, मम्मी का, पापा का, और भी जो घर आपके फैमिली मेंबर्स, उनका रिएक्शन कैसा था?
सर मम्मी और पापा है उनके लिए तो बच्चे की कोई भी जॉब हो उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती है।
हम्म
पर सर हमारे परिवार में किसी की भी सरकारी जॉब नहीं है, तो पहली ही बार में मैं SI के तौर पे सेलेक्ट हुआ तो सर उन्हें बहुत अच्छा लगा।
ओके, मैं मैं थोड़ा सा यही अभी जानना चाहूँगा और हमारे सभी स्टूडेंट्स भी जानना चाहेंगे, थोड़ा सा आप अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि में, परिवार मतलब आप ग्रामीण परिवार से आते हैं, है ना, तो थोड़ा सा अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में बताइए, जैसे मम्मी पापा क्या करते हैं, इनकम सोर्स क्या है, भाई बहन, थोड़ा सा अगर आप स्टूडेंट्स को सभी को बता पाएँ।
जी सर। जी सर, मेरे मम्मी है वो हाउसवाइफ है और हमारे जो मूलभूत जो मूल्य देने में मम्मी का जितना योगदान है उतना ही सर मैं पापा का मानता हूँ। मेरे पापा है वो नॉर्मल किसान हैं और हम तीन भाई हैं।
हम्म हम्म
एक मेरे से बड़े हैं वो अभी RS की तैयारी कर रहे हैं और एक मेरे से छोटे भाई हैं।
एक आपसे छोटे भाई, वो भी तैयारी कर रहे होंगे या पढ़ाई कर रहे हैं स्कूल के?
हाँ। वो सेकेंड ईयर में है सर।
तो सेकेंड ईयर की पढ़ाई कर रहे हैं थोड़ा। और आप ग्रामीण पृष्ठभूमि से रहे हैं, है कहाँ से हैं एक बार अपने, मुझे लगता है कि आपके गांव से जो लोग जुड़े होंगे वो भी खुश होंगे अपने गांव का नाम सुनकर, जानकर, उन्हें भी गर्व महसूस होगा। तो अपने थोड़ा सा पूरा एक बता दीजिएगा आप किस जगह से बिलोंग करते हैं?
सर मैं मेहराना जावला से बिलोंग करता हूँ, जो डेदाना तहसील में आता है, जहाँ से अभी आईएएस भी सेलेक्ट हुए हैं, प्रेम सुख दड़िया।
नागौर में। अच्छा, बहुत बढ़िया। और थोड़ा सा आप अपनी शैक्षणिक पृष्ठभूमि के बारे में बताइए, आपने कहाँ से पढ़ाई की है और कितने, ज़्यादातर का उत्सुकता रहती है टेंथ ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में कितने क्या परसेंटेज रहे? मैंने तो अभी सुना था आपका बहुत अच्छे परसेंटेज रहे, तो टेंथ ट्वेल्थ में कितने क्या परसेंटेज रहे उसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए, कहाँ से पढ़ाई की वो?
टेंथ मैंने Shri Kalyan Bal Bharati senior secondary school Jawla से ही करी है और ट्वेल्थ मैंने कुचामन, हाँ जी सर, मैंने फर्स्ट क्लास से ही प्राइवेट से ही पढ़ा है नाइन्टी टू परसेंट से।
प्राइवेट स्कूल से ही पढ़ा मतलब आपने, ठीक है। हम्म हम्म। हाँ।
और फिर सर मैंने नाइन्टी सिक्स परसेंट से कुचामन से ट्वेल्थ पास।
ठीक है, ट्वेल्थ में आपके सब्जेक्ट क्या रहे हैं?
ट्वेल्थ में मेरे सब्जेक्ट पीसीएम रहे।
पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ठीक है।
जी सर।
और उसके बाद आपने क्या किया ग्रेजुएशन के बाद में?
उसके बाद में सर जब अच्छे परसेंटेज बन जाते हैं तो जो मैथ वालों के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है सर, वो आईआईटी के लिए प्रेफर करते हैं।
हम्म
सर मुझे भी कुछ नॉलेज नहीं था तो सर मैंने भी सबसे पहले आईआईटी की तैयारी करी।
हम्म हम्म।
वहाँ पर सर मेरा सिलेक्शन हुआ, अच्छी कॉलेज मिली नहीं काउंसलिंग में। फिर सर वहाँ पे जो मुझे अनुभव मिला, जो सिटिंग पावर और जो एनालिटिकल थिंकिंग है, उसकी वजह से सर मुझे जीवन में आगे बहुत फ़ायदा मिला।
ओके, अच्छा, आपने जैसा बताया आपके दसवीं में बारहवीं में, मैं तो मानता हूँ ये बहुत बेहतरीन परसेंट है, नाइन्टी प्लस परसेंट है, नाइन्टी सिक्स परसेंट अपना आप में बहुत बेहतरीन। और जैसा आपने कहा कि आईआईटी गलत रास्ता नहीं, तो मुझे लगा था वो एक अच्छा रास्ता है आईआईटी जो है, आईआईटी की तैयारी करना। तो आपका आईआईटी में जब उस एंट्रेंस एग्जाम के लिए फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, इसलिए आप उस तरफ नहीं गए।
जी सर।
फिर आप साइंस मैथ से होते हुए, पीसीएम से होते हुए इस तरफ कैसे, आरएएस और ये आपको ये प्रेरणा कैसे मिली, क्या इस तरफ कैसे आ गए आप?
सर मैं, मेरे जो फ्रेंड थे वो जयपुर रह रहे थे, महाराजा से कर रहे थे। मेरे जो दोनों दोस्त थे हरेंद्र और मनीष, तो सर वो उन्होंने कोचिंग ज्वाइन करी थी वहाँ पे।
हम्म हम्म।
तो सर मैंने भी उनके साथ में आरएस की तैयारी स्टार्ट कर दी। मैं महाराजा से कॉलेज कर रहा था और साथ में तैयारी भी कर रहा था आरएस की।
अच्छा अच्छा, तो मुझे अच्छा, इसका मतलब आप पहले आरएस की तैयारी लगभग लगभग SI से पहले आपकी आरएस की काफ़ी तैयारी हो चुकी थी, ठीक है।
जी जी सर, जी सर।
तो आरएस की तैयारी ने भी आपको इस SI में काफ़ी हेल्प करी होगी। मुझे थोड़ा सा अभी बिल्कुल अपने स्टूडेंट्स के जो आ, मेरे ख्याल से इस INTERVIEW को देख रहे होंगे कि आपकी तैयारी की रणनीति जानना चाह रहे होंगे, आपकी तैयारी की रणनीति क्या रही, किस तरह से आपने जीके तैयार किया, किस तरह से आपने हिंदी की तैयारी की, कुछ इसके बारे में बताओ। और कुछ बुक्स के बारे में जो आपने पढ़ा, ज़्यादातर स्टूडेंट जानना चाहते हैं भाई कौन सी बुक्स पढ़े हैं किस तरह से, तो थोड़ी सी आपकी रणनीति के बारे में कुछ बताइए सभी स्टूडेंट्स को।
जी सर, मैंने हिंदी क्योंकि SI में हिंदी मेजर रोल निभाती है।
हम्म हम्म।
हिंदी के लिए मैंने रातू प्रसाद सर की जो व्याकरण की किताब आती है वो पढ़ी थी। इसके अलावा मानस बुक आती है वो पढ़ी थी। इसके अलावा जो टेंथ ट्वेल्थ में जो हिंदी व्याकरण है वो रचना आती है वो पढ़ी थी।
हाँ, एक मैं यहाँ पूछना चाहूँगा, जैसे मैंने अपने video में भी दोनों बुक्स के बारे में सजेशन किया, एक कैंडिडेट्स का ये सवाल रहा कि सर दोनों में से कौन सी ज़्यादा बुक पढ़ेगी? डॉक्टर राघव प्रकाश बहुत अच्छी बुक मानता हूँ मैं भी, आरएस के लिए तो बहुत बेहतरीन है। एक मानस पब्लिकेशन की, दोनों को एक चूज़ करना या दोनों पढ़नी चाहिए, आप इस पर क्या कहेंगे?
सर सबसे पहले आप हिंदी व्याकरण एवं रचना से स्टार्ट कीजिए, उसके बाद में राघव प्रकाश सर की जो बुक है वो कंप्लीट पढ़ लीजिए एक बार।
हम्म।
उसके बाद में कुछ टॉपिक है हिंदी में, जैसे लिंग वचन वाच्य वाले और जो पारिभाषिक शब्दावली है वो मानस में अच्छे से दे रखे हैं विस्तार से। और जो पारिभाषिक शब्दावली है उनके लिए आप यूट्यूब पे नरेंद्र जी सर हैं उनकी video भी देख सकते हैं। इन्होंने तीन क्लासों में, हाँ हाँ सर मैंने आपके video देखे थे पारिभाषिक शब्दावली वाले।
मेरी बात कर रहे हैं आप। <laughs> पारिभाषिक शब्दावली का, हाँ मैंने पारिभाषिक शब्दावली के उस टाइम मैंने बिल्कुल ज़रूर video बनाए थे और आपने शायद वो देखे हैं वो video.
हाँ सर पहले वहीं से स्टार्ट की थी पारिभाषिक शब्दावली।
और अच्छा, आ, मैंने SI की तैयारी के दौरान गाइडेंस video भी काफ़ी बनाए थे, आपने देखे होंगे शायद उसको।
हाँ वो सर स्टार्ट में जो स्ट्रेटेजी वाले video थे और जो
हाँ, मुझे लगता है कि वो स्टूडेंट्स को काफ़ी हेल्प करता है। अभी आजकल तो इतना टाइम नहीं मिलता, मैं इतने video नहीं बना पाता हूँ, लेकिन उस समय मैंने काफ़ी वीडियोज़ बनाए थे, वो आपके लिए कितने हेल्पफुल रहे हैं?
जी सर। सर उनसे हमें टारगेट सेट कर पाते हैं कि कितने नंबर पे सिलेक्शन हो जाएगा।
हम्म हम्म।
और सर आप हमारी जैसी पृष्ठभूमि से ही आते हो तो सर हमें मोटिवेशन भी मिलता है तैयारी करने के
हम्म। अच्छा, ठीक है। बुक्स के जीके के बारे में कुछ बताना चाहेंगे? जीके वाली, जीके स्टूडेंट्स कहाँ से पढ़े?
लिए। जीके के लिए सर मेरी
आजकल वैसे बहुत सारा प्लेट, आजकल मेरे ख्याल से कंटेंट की कमी नहीं है, चाहे आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे देख लिए, हर तरह का आ, अपने पास कंटेंट उपलब्ध है।
जी सर।
आज दिक्कत यह है कि ज़्यादा कंटेंट हो रहा है, सीमित पढ़ना स्टूडेंट के लिए मुश्किल हो रहा है, तो कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े, वो थोड़ा सा आप गाइड कर दीजिए।
सर SI में जो अलग अलग सब्जेक्ट हैं, जैसे जो करंट आती हैं उसके लिए क्रोनोलॉजी पढ़ सकते हैं आप, दस क्वेश्चन करंट के आते हैं।
हम्म हम्म।
और जो इकोनॉमिक सर्वे है वो आप किसी कोचिंग का मॉड्यूल या ओरिजिनल पढ़ सकते हैं। इकोनॉमिक सर्वे के दस क्वेश्चन आते हैं। राजस्थान ज्योग्राफी के लिए आप कोई बुक पढ़ सकते हैं, हरिमोहन सक्सेना पढ़ सकते हैं या किसी कोचिंग के नोट्स पढ़ सकते हैं जो कंपाइल अच्छा हो। इसके अलावा जो इंडियन हिस्ट्री है उसमें सर चार क्वेश्चन ही आते हैं, तो उसमें इतना ज़्यादा आप टाइम दो उसकी अपेक्षा सर आप इकोनॉमी और जो साइंस टेक्नोलॉजी है वो आप अच्छे से पढ़ सकते हो।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। मतलब थोड़ा सा अगर एनालिसिस अच्छे से किया जाए तो एग्जाम को और ज़्यादा बेटर तरीके से अपन हैंडल कर सकते हैं जीके वाले पोर्शन।
जी सर, जी सर,
आपके नंबर पता है आपको जीके में कितने आए थे और हिंदी में कितना, एक बार वो बता दीजिए, जीके में कितने नंबर आए थे, हिंदी में कितने आए थे?
जी सर, जी सर। मेरे सर चौदह सितंबर को एग्ज़ाम था, तो हमारे सर नॉर्मलाइजेशन से चार पाँच नंबर बढ़े हैं।
हाँ, बड़े थे, ठीक है।
और सर मेरे हिंदी में वन सेवेंटी एट आ रहे हैं और जीके वाले पेपर में वन सिक्सटी आ रहे हैं।
जीके में 160 और हिंदी में 178, ठीक है। मतलब जीके में, जीके में ये बहुत अच्छे नंबर है, जीके में ये बहुत अच्छे नंबर मुझे, क्योंकि ज़्यादातर कैंडिडेट 130, 140, 145 तक हाईएस्ट आके रुक जाते हैं, वो हिंदी में बहुत अच्छे नंबर ले आते हैं, 180 तक।
हाँ तीन सौ अड़तीस। जी सर। जी सर, जी सर।
आपके हिंदी में थोड़े सीमित आए थे और जीके में आपने बहुत अच्छा कर लिया था, बहुत बढ़िया। अच्छा, तैयारी के दौरान, अच्छा मुझे अभी जब बातचीत पता चल रहे थे आपकी, आप बता रहे थे एग्जाम के दौरान भी ऐसा हुआ था कि तबीयत भी डाउन हो गई थी, ऐसा कई बार कुछ कैंडिडेट्स के साथ हो जाता है, आपके साथ भी हुआ है, कैसे मैनेज किया उसको?
वो सर उसमें तो मैंने सर आईआईटी की तैयारी के दौरान हर सप्ताह टेस्ट देता था, तो सर एग्ज़ाम का जो प्रेशर था वो सर टाइम बहुत ज़्यादा होता था, तो सर वहाँ से थोड़ी आदत हो रखी थी।
हाँ। हम्म हम्म। नहीं तो ये एग्ज़ाम की प्रेशर की वजह से तबीयत खराब हुई है, कोई और रीज़न था?
नहीं सर शाम तो रूम जो रूममेट थे उनके रूम पे रुके थे, तो वहाँ पे सर शाम तो सर्दी में छाछ पीने की वजह से थोड़ी
हम्म। अच्छा, सर्दी में छाछ पी लिया था तो तबीयत बुखार जैसा आ गया।
नॉर्मल था सर।
अच्छा, नॉर्मल था, ठीक है। तो एग्ज़ाम पर कोई असर पड़ा उसका?
था सर इतना ज़्यादा तो असर नहीं पड़ा क्योंकि सर ऐसे माहौल बनाने के लिए हम बोल सकते हैं कि मेरी तबीयत ख़राब हो रही, पर सर मुझे लगता है यदि आपकी तैयारी अच्छी है और आप कॉन्फिडेंट हो तो सर इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता।
<laughs> हाँ। हम्म। मतलब ठीक है, मतलब आपने जैसे तैसे उसको मैनेज किया और एग्ज़ाम दिया था।
जी सर।
अच्छा, अ, कई कैंडिडेट्स ऐसा होता है कि तैयारी कई बार राजस्थान में तो ऐसा होता है कि बहुत लंबा टाइम लग जाता है। इस लंबे टाइम की तैयारी के दौरान बहुत सारे नेगेटिव नेगेटिव थॉट्स भी आते हैं, होगा नहीं होगा, इसमें भी गुजरते रहते हैं, आसपास का और सर्कमस्टांस बहुत सारे सवाल आते हैं। आपको भी ऐसा लगा कुछ नेगेटिव, आपको नेगेटिविटी आई हो या लगा कि आप गिव अप कर देना चाहिए या छोड़ना, ऐसा कुछ आया आपके मन में?
सर मैं साथ में सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा था, तो सर मेरे जब रिटर्न में नंबर अच्छे आ गए।
सिविल सर्विस की, आरएस की, आईएएस की?
सर आर एस टी कर रहा था मैं।
यूपी आरएस की तैयारी कर रहे थे, ठीक है।
जी सर। सर जब SI में अच्छे नंबर आ गए तो सर मुझे लगा जो जितना मेरे पास में टाइम है अभी तो सर उसको अच्छे से यूटिलाइज़ करते हैं, तो सर मैं आर एस पे लग गया।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
फिर सर अपन साथ में सर तो ही प्लान बी भी रख सकते हैं, जैसे एम ए कर सकते हैं, नेट जे आर एफ साथ में, तो सर मोटिवेशन बना रहता है।
प्लान बी ठीक है, मतलब आपके मिलता जुलता अगर आपके साथ और भी हो राजस्थान में जिस तरह से बहुत सारी वैकेंसी, इतना लंबा टाइम लगता है, इनसिक्योरिटी रहती है, तो अगर आपके पास, मेरा तो ये मानना है कि जैसे जो एक जैसे एग्जाम है, एक जैसे एग्जाम है उन सबकी साथ में तैयारी करनी चाहिए। कोई आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो आरएस के साथ SI में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पटवारी है, वीडियो है, ऐसे एग्जाम है तो उनकी कोई तैयारी नहीं, मैक्सिमम सब्जेक्ट आता है।
जी सर। हाँ।
हाँ, ये हो सकता है जैसे आरएस की तैयारी कर रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी, ये थोड़ा सा अलग हो जाता है, इन दोनों में से एक चूज करना पड़ेगा, या आरएस या एसएससी की तरफ आप जा रहे हैं तो उनमें से एक चूज करना पड़ेगा, लेकिन बाकी जो प्रशासनिक जैसी एग्जाम है वो सब एक साथ आप तैयारी कर सकते हैं।
हाँ सर, जी सर। जी सर।
मेरा सवाल ये था कि कभी ऐसे नेगेटिव थॉट्स आए थे क्या अभी नहीं हो पाएगा या छोड़ दूँ, ऐसा ज़्यादातर कुछ कैंडिडेट्स के आता है, आपके साथ कुछ ऐसा हुआ था क्या?
सर मेरे इस थॉट में आने के पीछे रीज़न था क्योंकि सर मैं अपने प्रति ईमानदार था, तो सर मैं ऐसा हुआ नहीं सर कुछ।
हाँ, ऐसा कुछ हुआ नहीं आपके साथ तो? हाँ बिल्कुल, देखो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
हाँ।
ज़्यादातर कैंडिडेट्स जब मेरे पास कमेंट्स आते हैं, मैसेज आते हैं, ऐसा सर ऐसा इतना लंबा टाइम लगता है, हालांकि रिछपाल के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ कि छोड़ दिया आपने, लगातार आप लगे रहे, टिके रहे इस तरह से, ठीक है।
जी सर, जी सर।
अच्छा, दूसरा कुछ मैं बात, एक तो तैयारी के दौरान आपके घर वालों का सपोर्ट कितना रहा?
घर वालों का अनकंडीशनल सपोर्ट रहा था।
मैं ये स्पेशल सवाल पूछ रहा हूँ स्टूडेंट्स के नज़रिए से नहीं, अभिभावक के नज़रिए से कि घर वालों का सपोर्ट कितना ज़रूरी है, आपके लिए कितना ज़रूरी रहा, किस तरह से आपको सपोर्ट मिला?
घर वालों का मुझे हमेशा से सपोर्ट रहा है, उन्होंने कभी मुझे गवर्नमेंट जॉब के लिए इतना दबाव में नहीं डाला।
हम्म। हम्म।
उन्होंने यही वो वो हमेशा ही खाने के बारे में ही पूछते थे कि बेटा खाना आराम से खा लिया कर।
हाँ। हम्म।
और सर तभी अभी जैसे SI का रिजल्ट आया था उस दिन भी मम्मी ने फ़ोन किया था कि SI में ना हो तो टेंशन मत लेना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर मुझे लगता है कि घर वालों का सपोर्ट हो तो आप प्रेशर फील नहीं करते हो आप।
हम्म घर वालों में जैसे आपके मम्मी पापा ज़्यादा सपोर्ट किस तरह से सपोर्ट मिला आपको?
सर मम्मी मैं अजमेर रहता था तो सर खाने वाली चीज़ें भेज देते थे।
हाँ।
हिसाब से सपोर्ट मिला है और भी सर मानसिक रूप से और फाइनेंशियली पापा ने अच्छे से।
मतलब घर वालों ने कभी ऐसा एक तो आपके ये प्रेशर नहीं था कि नहीं अब जल्दी नौकरी लगनी है लगनी है, ऐसा कोई विशेष प्रेशर नहीं था?
हाँ सर वो मैं दसवीं बारहवीं में से अच्छा था तो उन्हें सर उम्मीद थी।
हाँ। अच्छा, विश्वास था पहले से कि आप अच्छा ज़रूर कर लेंगे, तो उनका पूरा सपोर्ट रहा।
हाँ हम्म, जी सर।
और घर वालों के अलावा और किसका सपोर्ट रहा?
और सर मेरे जो फ्रेंड सर्किल है वो मैं सर अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता हूँ। मेरे दोस्त बहुत अच्छे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें सर मेरे ग्यारहवीं में मेरे ग्यारहवीं में जो साथ में पढ़ते थे वही मेरे रूममेट रहे हैं हमेशा से।
हम्म हम्म हम्म।
जिसमें हरेंद्र है, मनीष है और भी सर और भी जोगेंद्र है और भी सर बहुत अच्छे।
उनका भी आपका, वो भी आपके साथ तैयारी कर रहे थे?
जी सर।
ठीक है। और सोशल मीडिया और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की बात करूँ, आज के टाइम में मुझे लगता है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एक बहुत बड़ा हेल्पफुल टूल हो गया। अब इसमें दोनों चीज़ें, स्टूडेंट डिस्ट्रैक्ट भी होते हैं और स्टूडेंट इसका यूज़ करके बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो बहुत विपरीत पृष्ठभूमि से आते हुए भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का यूज़ करते हुए उन्होंने बहुत बेहतरीन यूज़ करते हुए अच्छा मुकाम हासिल किया। आपके लिए आपने उसका किस तरह से यूज़ किया, उसके बारे में कुछ?
सर मैं नॉर्मल जो सोशल मीडिया ऐप है वो यूज़ करता हूँ, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर वगैरह, यूट्यूब भी।
हम्म हम्म। हाँ, मुझे लगता है ट्विटर और इंस्टाग्राम ने तो तैयारी में तो हेल्प नहीं किया होगा इतना, लेकिन आपके हाँ।
नहीं वो वो तो सर यूट्यूब ने और टेलीग्राम ने ज़्यादा किया पर सर अभी थोड़ा बहुत जब तैयारी ज़्यादा करते हैं तो सर पाँच दस मिनट देख सकते हैं।
हाँ, पाँच दस मिनट एक रिफ्रेशमेंट के लिए आपने उसको भी यूज़ में रखा। ऐसा मतलब ऐसा आपके लिए नहीं था कि आप बिल्कुल अनइंस्टॉल करके रखो, या मैं तो हमेशा कहता हूँ, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अगर चला भी रहे तो वो रिस्ट्रिक्शन, अगर आप डिसिप्लिन में चला रहे तो ऐसी कोई विशेष ज़्यादा दिक्कत नहीं है।
हाँ जी सर। जी सर जी सर।
फिर भी देखो मेरा मानना ऐसा है कि मैं सभी स्टूडेंट्स को ये मुझे लगता है कि आज के टाइम में, आज जब ऑनलाइन में फोर जी का ये ज़माना आ गया, आज आने वाले कुछ टाइम में आप देखना ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स, मैं भी जब देखता था कुछ टाइम पहले सिर्फ ऐसा होता था कि हम सिर्फ कहानियाँ सुनते थे कि वो इस पोस्ट पर हैं, वो इस पोस्ट पर हैं, और आज गांव-गांव से बहुत सारे कैंडिडेट्स निकलने आ गए। उसमें बहुत बड़ा रोल इन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का है, है ना।
जी सर।
ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में एक बिल्कुल जो बहुत एक गाँव ढाणी में बैठा है व्यक्ति, है ना, कभी जिनके माँ माँ बाप भी अनपढ़ है, बहुत ज़्यादा पढ़े नहीं, उनको गाइड नहीं कर सकते, आसपास गाँव में भी कोई नहीं रहता है, उन्होंने वो चीज़ें सीखी और आज बहुत बड़े आईएएस तक पोस्ट पर वो पहुँच रहे हैं।
जी सर जी।
आने वाले चार पाँच साल में आप देखेंगे कि ये वास्तव में देखा जाए तो शिक्षा का भी लोकतंत्रीकरण हुआ है, है ना।
जी सर।
लोकतंत्री का मतलब हर लोगों के पास पहुंचे, पहले कुछ सीमित लोगों के पास होता था, तो इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ने भी आज लगभग लगभग हर स्तर पर वो पहुंच गए। जो पहले कुछ पोस्ट, जो बड़ी बड़ी पोस्ट कुछ चुनिंदा लोगों के पास में रहती थी, अब देखेंगे कि जो सिर्फ सपने होते थे, है ना, आज वो हर, क्योंकि मेहनत करने वाला गांव में बहुत सारे टैलेंट बैठे हैं, उनके पास अगर सही गाइड करने वाला और सही टूल्स और सही यहाँ पर उनके पास कंटेंट पहुँच जाए तो वो भी सारी चीज़ें कर सकते हैं।
जी सर। जी सर।
कुछ और सवाल, मैं कुछ स्टूडेंट्स के सवाल लेते हैं, मैं यहाँ पर उनके कुछ सवाल ले लेते हैं। कुछ स्टूडेंट होते हैं जैसे लगातार अभी बहुत सारे एग्जाम वो दे रहे हैं, मैं ऐसे कैंडिडेट को देता हूँ हर बार कुछ ना कुछ नंबरों से रह जाता है, आधे नंबर से रह जाते हैं, एक नंबर से रह जाते हैं और वो बहुत निराश होते हैं। उनके लिए आप क्या मैसेज देंगे?
यही यदि सर आप लगातार मेहनत करते रहिए, एक दिन सफल ज़रूर होंगे।
हम्म। हम्म।
इस पे सर जो कुंवर नारायण है उनकी मैं कविता उनकी अंतिम ऊंचाई, उनकी कुछ लाइन सुना रहा हूँ।
हम्म, आप, आपने बताया था कि आप हिंदी साहित्य में भी रुचि रखते हैं, यूपीएससी में, उसके लिए आपने सब्जेक्ट की भी तैयारी करते हैं।
जी सर।
बिल्कुल ज़रूर कुछ।
<clears throat> इतना आसान होता आगे बढ़ते जाने का मतलब यदि दसों दिशाएं हमारे सामने हो, हमारे चारों ओर नहीं। इतना आसान होता है चलते चले जाना यदि सिर्फ हम चल रहे हो, बाकी सब रुके हुए हो। मैंने इस उलझुल दुनिया तो दस सिरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहद मुश्किल बना लिया है। शुरू शुरू में सब यही चाहते हैं सब शुरू से शुरू हो, पर अंत तक आते आते सब हिम्मत हार जाते हैं।
हम्म, हम्म।
हमें तो दिलचस्पी नहीं रहती, वो सब कैसे समाप्त होता है तो इतनी धूमधाम से शुरू हुआ था हमारे ही चाहने पे। दुर्गम वनों और ऊंचे पर्वतों तो जीतते हुए जब तुम अंतिम ऊंचाई भी जीत लोगे, जब तुम्हें लगेगा कोई फ़र्क नहीं है तुम में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है। जब तुम अपने मस्तक पे बर्फ का पहला तूफान झेलोगे और हटोगे नहीं, तब तुम्हें लगेगा कोई फ़र्क नहीं है सब कुछ जीत जाने में और अंत तक हिम्मत ना हारने में।
क्या बात है, बिल्कुल, मतलब कहानी इस कविता का, कुंवर नारायण जी कविता का सार यही है कि अंत तक, जो लास्ट तक टिके रहेगा सिलेक्शन वही पाएगा। अभी कल से मुझे कई कैंडिडेट्स के ऐसे मिल रहे थे, सर हमने भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी, बहुत अच्छे नंबर भी आ रहे थे, पर हम लास्ट तक टिके नहीं रहे।
जी सर। जी सर।
ये सारा खेल धैर्य का होता है, जो लास्ट तक टिका रहेगा, लास्ट तक खेलेगा, कई बार अंतिम बॉल पे भी छक्का लगाकर हम जिता सकते हैं।
जी सर, मैं भी, मेरे दो तीन दोस्त हैं, जितेंद्र चौधरी है जोधपुर से और दिलीप भाई है नागौर से सर, उनका भी अंतिम रूप से चयन नहीं हुआ, तो उन्हें भी बताना चाहूँगा आपके लिए भगवान ने कुछ और सोच रखा है।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात। हमारे किसी एक एग्जाम में सिलेक्शन होना या नहीं होना ये हमारी लाइफ तय नहीं करता किसी एक एग्जाम में।
जी सर।
बिल्कुल, मतलब एक एग्जाम नहीं हुआ तो मानकर चलिए कि अगर आप में काबिलियत है, आप में योग्यता और आप हिम्मत हारने वाले नहीं हैं, तो मान के चलिए कि नियति ने आपके लिए उससे भी बड़ा कुछ तय किया है।
जी सर।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात लगी मुझे। और दूसरा, कई कैंडिडेट्स का रहता है कि जैसे वैसे आप हमेशा मोटिवेटेड कैसे रहें, मतलब आप कैसे, आपने मतलब पूरे दो ढाई साल का इतना लंबा प्रोसेस रहा, डीमोटिवेशन डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, कैसे मोटिवेटेड रहे हमेशा?
एक तो सर जो आप पढ़ रहे हैं उनमें आप इंटरेस्ट लीजिए, जब आप सब्जेक्ट में इंटरेस्ट लेके पढ़ते हैं तो आप तो बोरियत इतनी नहीं होती।
हम्म। हम्म।
और सर आप साथ में आपकी हॉबी है वो आप साथ में परस्यू कर सकते हो। जैसे सर मैं बैडमिंटन खेल लेता था साथ में, या दोस्तों से मैं सर फ़ोन पे बात कर लेता था, तो सर मूड फ्रेश हो जाता।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब दोस्तों का मुझे लगता है कि दोस्तों का सर्कल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके दोस्त सारे अगर सर्कल ग्रुप ऐसा बना रखा है आजकल तो ऑनलाइन ग्रुप भी और सब तरह के आप ग्रुप बना सकते हैं।
जी सर।
अगर आपका ग्रुप भी ऐसा है जो हमेशा आपको मोटिवेट करता है तो कोई भी ऐसी कंडीशन आएगी जिसमें आप किसी किसी पल आप डिमोटिवेट हुए तो शायद वो दोस्त वापस आपको एक जो लो जगा ली है वो वापस जला लेते हैं।
जी सर। जी सर। जी सर।
अच्छा, एक सवाल जो इस टाइम में इस टाइम में बहुत ज़्यादा सबके दिमाग में चल रहा है, माहौल अभी सरकारी नौकरियों का ऐसा बन रखा है कि पेपर आउट हो रहा है बार बार, ऐसा हो रहा है, खबरें आती है है ना, ऐसा नहीं कि इस खबरों निराधार है, उसमें सच्चाई लगती है, सच्चाई है। इस पेपर आउट के माहौल में भी एक तो दोनों चीज़ें, पेपर आउट के माहौल में कई स्टूडेंट निराश हो जाते हैं, यार सब पेपर आउट हो रहा है, ये हो रहा है, है ना। मैं आप क्या मतलब क्या बताएंगे ऐसे कैंडिडेट्स को, आप क्या कहेंगे इस माहौल में भी वो कैसे मोटिवेट रहे हैं? ठीक है, बताइए आप अपनी तरफ से आप क्या कहना चाहेंगे?
सर मेरा मानना है इस मुद्दे तो बहुत ज़्यादा गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि जो किसान परिवार से या जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से आते हैं वो अपने बच्चे को इसी उम्मीद में तैयारी करवाते हैं कि उनके बच्चा अच्छा नंबर लाएगा तो उनकी जो पारिवारिक और जो सामाजिक पृष्ठभूमि है वो अच्छी हो पाएगी।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और सब जब पेपर आउट होने की खबरें आती हो तो सर सभी तो निराशा होती है। जो तैयारी करते हैं सर उनके सपने टूट जाते हैं।
हम्म हम्म।
पर सर इनमें दो पक्ष हैं, एक तो जो जो पेपर करवाने वाले जो जो इंस्टीट्यूशन है या जो संस्थाएँ हाँ एजेंसियाँ हैं, उन तो सर इस पर बहुत ज़्यादा सख्ती करने की ज़रूरत है।
सरकार या एजेंसी आरपीएससी, ठीक है, हाँ। हम्म हम्म।
तो साइंस टेक्नोलॉजी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं वो यूज़ ले सकते हैं जिससे ये मिनिमम हो और जो ह्यूमन इंटरेक्शन है वो कम से कम हो।
हम्म।
इसके अलावा सर जो स्टूडेंट है वो अपने लेवल पे ये कर सकते हैं।
हाँ, मैं बिल्कुल स्टूडेंट की ही बात कर रहा हूँ कि ठीक है, वो सरकार तो अपने स्तर पर काम करेगी, आरपीएससी ये सब, क्योंकि वो हमारे हाथ में नहीं है ज़्यादा।
जी सर।
उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, आ, इसके लिए ठीक है, स्टूडेंट आज देखें तो युवा शक्ति भी अपना आप में बड़ी है, उनका भी प्रेशर बहुत बड़ा है। आज थोड़े टाइम जैसे चुनाव आ गया सब युवाओं के पीछे ही भागेंगे, ठीक है, वो भी एक पावर होनी चाहिए, लेकिन फिर भी एक स्टूडेंट डिस्ट्रैक्शन बहुत हो जाता है इससे, उनके लिए आप क्या सुझाव देंगे?
जी सर। एक तो सर जो सेम जिनका सिलेबस है, जैसे आरएस और SI का सिलेबस सेम है, इसके अलावा आप साथ में आप जो मास्टर डिग्री है या और कोई दूसरी साथ में कर सकते हो, जिससे आपके पास में यदि प्लान बी हो तो उतना ज़्यादा प्रेशर फील नहीं होता।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है,
इसके अलावा जो स्टूडेंट है वो सर एक दबाव समूह के रूप में भी तैयारी कर सकते हैं, जिसे सरकार स्टूडेंट के मुद्दों को बहुत गंभीरता से लेती है।
सरकार के लिए। हम्म हम्म हम्म। नहीं, अ, जैसे मैं, मेरा थोड़ा मुझे लगता है कि इसका जवाब प्रॉपर नहीं आ पाया। पेपर आउट कई स्टूडेंट इससे ये सोचता है कि सर, क्योंकि आप कह रहे हो एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम पर हमें प्लान भी रखना चाहिए, वो तो ठीक है, लेकिन जैसे पेपर आउट तो सभी में हो सकता है। अब पेपर आउट होने आ, की जो खबर है उसमें स्टूडेंट को लगता है कि यार तैयारी वारी सब छोड़ देना चाहिए, है ना, ये तो सारे पेपर आउट होंगे, तो ये सही है स्टूडेंट का मानना भी तैयारी छोड़ देनी चाहिए, कुछ और देखना चाहिए, या तैयारी पे लगे रहना, क्यों लगे रहे हैं तैयारी पे, क्यों लगे रहे जो पेपर आउट हो रहा है तो?
सर आपके सामने मैं उपस्थित हूँ सर, तो मुझे लगता है कि मैंने पेपर नहीं लिया होता शायद।
<laughs> नहीं लगो शायद।
<laughs> वो तो सर जो video देखने वाले हैं वो पहचान लेंगे सर।
अच्छा ठीक है, आ, मुझे मैं जहाँ तक हाँ मैं आपको जानता हूँ, आपने अपनी मेहनत से ये मुकाम हासिल किया है। मेरा ऐसा मानना है कि देखो ठीक है, जैसी खबर आई है ना उसके आधार पर लगता है कि आ, कितने लोग, मुझे नहीं लगता है कि हाँ कुछ लोग पकड़ में भी आ रहे हैं, सब कुछ हो रहे हैं, इस तरह से एक बार मान भी लिया जाए ना कि कुछ सीटें फिक्स हो जाती है, तो भी इस आधार पर जिनको, जिन्होंने अपना ये टारगेट रखा है कि मुझे सिलेक्शन लेना है, कभी ऐसा कभी नहीं होता है कि हाँ सारी सीटें फिक्स। कुछ लोगों ने कई बार सरकार को आरपीएससी सिस्टम तक को पता नहीं चल जाता और कई लोग उसके अंदर चले जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, हम एक बार मान के भी चले तो भी मैं मानता हूँ कि कुन, आ, कुछ कई बार होता है कि आपके पास एक भी सीट बची है ना, वो भी सीट आप निकाल सकते हैं अगर आप लगे रहें। अगर आपका लक्ष्य है कि मुझे सरकारी नौकरी में ही जाना है, आप अपनी तैयारी को उच्च स्तर पर रखिए। अगर आप अपनी तैयारी को उच्च स्तर पर रखेंगे तो डेफिनेटली आप अपने लक्ष्य को पालेंगे। बाकी ये मुद्दा वाकई में बहुत निराशा कर, निराश करने वाला होता है। स्टूडेंट इतनी मेहनत करता है, क्योंकि एक सीट भी जा रही है, पांच सीट भी जा रही है, तो इसका मतलब है कि जो वास्तव में डिजर्व करता था उसकी सीट वो चली गई है, है ना।
उनको नहीं मिल रही। जी सर।
वो सीट चले जाने से तो एक ऐसे व्यक्ति को मिल गई जो अयोग्य है और एक जो योग्य व्यक्ति वो बाहर बैठ जाता है, है ना।
जी सर।
इसके लिए बिल्कुल यहाँ पर ये सरकार का और जो भी संस्था है उनका दायित्व बनता है। यहाँ पर युवा शक्ति जो आपने बताया कि वास्तव में एक दबाव समूह के रूप में काम कर सकता है। आज इतने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, इतने सोशल मीडिया इतना पावरफुल है, ठीक है, उस पर प्रेशर डाला जा सकता है। लेकिन फिर भी अल्टीमेटली मुझे लगता है कि करना, सुधार करना पड़ेगा, वो सरकार को अपने आप में ही सुधार करना पड़ेगा।
जी सर।
बाकी ये वास्तव में एक युवा शक्ति को बहुत निराश करने वाला है।
जी सर।
चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। आ, आगे आपका क्या लक्ष्य है, आगे आप क्या करना चाहते हैं, या ऐसा ही तक सीमित रहना? मुझे लगता है कि आप इतने बढ़िया परसेंटेज रहे, आगे और भी सोचा होगा आपने, आगे क्या सोचा आपने अपने लिए?
साथ ही मेरा सर सिविल सर्विस में ही मन है आरएस में।
आर एस में भी आप तैयारी करना चाहते हैं और, और आगे बढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल ठीक है।
जी सर।
और लास्ट में जाते जाते जो भी आगामी और तैयारी कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों को आप क्या और क्या संदेश देना चाहते हैं अपनी तरफ से?
यही कहना चाहता हूँ आप तैयारी करते रहिए। हरिवंश राय बच्चन है वो कहते हैं अपने मन का हो तो अच्छा और मन का ना हो तो और भी अच्छा, क्योंकि तब भगवान के मन का होता है।
अच्छा,
तो आप अपने पे विश्वास रखिए और हमेशा तैयारी करते रहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत बढ़िया बात कही है। देखो यहाँ पर कई बार हम होता है कि छोटी-छोटी असफलता से निराश भी हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं होती है, सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं होती है।
जी।
कभी ऐसा किसी आपके साथ ऐसा होता है कि सरकारी नौकरी नहीं मिली, दुनिया में करने के लिए बहुत कुछ है। मैं ये मानता हूँ कि आप पर कभी भी निराशा हावी नहीं होनी चाहिए, डिप्रेशन जैसी चीज़ों से दूर रहना चाहिए।
जी सर।
दुनिया में करने के लिए बहुत कुछ है। बाकी सरकारी नौकरी बहुत कोई बड़ी चीज़ नहीं, कंपटीशन बहुत टफ है, लेकिन कुछ मैं मानता हूँ कि कुछ रूल्स होते हैं, कुछ नियम होते हैं, अगर आप उनको भी रेगुलर फॉलो कर लें तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है।
जी सर।
बाकी सिर्फ ये सोचना कि हाँ सरकारी नौकरी नहीं मिली तो जिन ज़िंदगी ख़त्म है, वो इस सोच से बिल्कुल मुक्त हो जाना चाहिए।
जी सर।
तो आप सभी को मेरे ख्याल से आप कुछ रिछपाल से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस INTERVIEW से, और मैं और कोशिश करूंगा कि और भी कैंडिडेट्स जो हमसे जुड़े हैं उनका भी INTERVIEW लूँ, और आपके कोई डाउट्स हो, कोई सवाल हो, आप इस video में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं आगे आने वाले जो भी एस्पिरेंट्स होंगे उनसे भी ये सवाल पूछूंगा।